हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, प्रयोगशाला परिचालक एग्जाम जल्द से जल्द होने वाला है, आप अपनी तैयारी में लगे रहिए। मैं पिछले साल के कुछ साइंस के क्वेश्चन लेके आया हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप इन क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चन का सही जवाब दिया है। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों, वैसलीन के निर्माण में प्रयोग किए जाने वाले रसायन का नाम क्या है? A petroleum jelly, B paraffin मोम, सी खनिज तेल या फिर ये सभी। जल्दी बताइए। इसका जो सही जवाब है दोस्तों ये है ये सभी। इन सभी के जरिए हम वैसलीन बना सकते हैं। पेट्रोलियम जेली के जरिए भी बनता है, पैराफिन मोम के जरिए भी बनता है और खनिज तेल के जरिए भी बनता है। पैराफिन मोम वो मोम होता है जिससे हम मोमबत्ती का निर्माण करते हैं। जब पैराफिन मोम को गर्म करते हैं और उसमें विशेष प्रकार की तेल को मिला दिया जाता है तो वैसलीन का निर्माण हो जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मर्क्यूरिस सल्फाइड एवं रेड लेड के प्रयोग से निम्नलिखित में से किस पदार्थ का निर्माण किया जाता है? सिंदूर का, कागज का, लिप बाम का या फिर टल्कम पाउडर का? सही जवाब है ए सिंदूर का। लेड सल्फाइड या फिर मर्क्यूरस सल्फाइड या फिर रेड लेड से हम सिंदूर का निर्माण करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। काजल अथवा सुरमा के निर्माण में निम्नलिखित में से किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? आपको ये बताना है। स्टीनबनाइट, गैलेना, चारकोल या फिर ये सभी। इसका जो सही जवाब है ये सभी। इन सभी के जरिए काजल का निर्माण किया जा सकता है। अगर आप घी का दीपक को जलाकर उसके ऊपर कटोरी जैसा कुछ बर्तन को रख देते हैं तो जो धुआं निकलता है काला, वो धुआं कटोरी में एकत्रित हो जाता है और उस एकत्रित काले वाले पार्ट में अगर हम थोड़ा सा घी मिला के फिर से उसे अच्छी तरीके से मिला लेते हैं तो काजल का निर्माण हो जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। डैश एक थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर नहीं है। आपको ये बताना है कि इनमें से कौन एक थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर नहीं है। पॉलीविनाइल क्लोराइड जिसे पीवीसी कहते हैं, टेफ्लॉन, बैकेलाइट या फिर पॉलीस्टीन। जल्दी बताइए। इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो है बैकेलाइट। जो बैकेलाइट है वो थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर नहीं है। चलिए अब जान लेते हैं कि थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक क्या होता है। ठीक है, तो दोस्तों थर्मोप्लास्टिक ऐसा प्लास्टिक होता है जिसे हम दोबारा सा गर्म करके दोबारा किसी भी शेप में हम ढाल सकते हैं, उससे हम थर्मोप्लास्टिक कहते हैं। जैसे पीवीसी, पीवीसी के जो पाइप है आप उसको थोड़ा सा गर्म कीजिए और उसे बैंड कर दीजिए किसी भी शेप में, तो वो आसानी से उसी शेप में बैंड हो जाएगा, मुड़ जाएगा। लेकिन जो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होते हैं जैसे कि बैकेलाइट, अगर एक बार इसे किसी फिक्स सांचे में ढाल के किसी किसी विशेष आकार में ढाल दिया जाता है और फिर दोबारा इसे गर्म करके किसी दूसरे आकार में ढालने की कोशिश करते हैं तो ये बिल्कुल अपनी आकृति को चेंज नहीं करता है, भलाई ये जल जाएगा। ठीक है, तो ऐसे प्लास्टिक को हम थर्मोसेटिंग प्लास्टिक कहते हैं जो कि बैकेलाइट है। लेकिन थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर नहीं पूछ रहा है तो हम बैकेलाइट को इसका सही जवाब देंगे क्योंकि बैकेलाइट एक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पीवीसी का पूरा नाम क्या है? बहुत आसान क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। तो दोस्तों जो पीवीसी का पूरा नाम है उसका नाम है पॉलीविनाइल क्लोराइड। ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही जवाब रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। साबुन का उत्पादन होता है, आपको ये बताना है कि साबुन का उत्पादन इनमें से कैसे होता है, जल्दी बताइए, बहुत आसान सा क्वेश्चन है।
तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है ग्लिसरॉल या ग्लिसरीन को जब हम किसी क्षार से अभिक्रिया कराते हैं और फिर उसे शांत या ठंडा होने दे देते हैं तो जो लिक्विड होता है उस लिक्विड को फिर हम सांचे में ढालते हैं तो एक विशेष प्रकार से हम साबुन का निर्माण करते हैं। ठीक है, तो साबुन का निर्माण कैसे होता है? ग्लिसरॉल और क्षार की क्रिया से या फिर ग्लिसरीन या क्षार की क्रिया से होता है साबुन का निर्माण। ठीक है, तो इसका सही जवाब है ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पोटेशियम उर्वरक का पादपों के लिए क्या महत्वपूर्ण है? मतलब पादपों के लिए ये क्या काम करता है, पेड़ पौधों के लिए पोटेशियम क्या काम करता है? ये पत्तियों से होने वाली जल हानि को नियंत्रित करता है या फिर पादपों पर सूखा रहने की शक्ति बढ़ाता है, फलों की उत्कृष्टता सुनिश्चित करता है या उपयुक्त सभी। जल्दी बताइए। इसका जो सही जवाब है उपयुक्त सभी। जो पोटेशियम बहुत जरूरी है दोस्तों, इसलिए ये सारे चीज़ों का निश्चित सुनिश्चित का काम कौन करता है? पोटेशियम करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बैकेलाइट क्या होता है आपको ये बताना है। रोधक होता है जिसे इंसुलेटर कहते हैं, या सेमीकंडक्टर होता है, उच्च प्रतिरोधक चालक होता है या फिर निम्न प्रतिरोधक चालक होता है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी बताइए। दोस्तों जो बैकेलाइट होता है वो एक इंसुलेटर या रोधक की तरह कार्य करता है। जनरली इसका उपयोग विद्युत बटन या फिर फ्यूज या स्विच बनाने के लिए या फिर एक ऐसी चीज़ को बनाने के लिए जिसमें उष्मा का रोधक का कार्य करे, जैसे कि कुकर का हैंडल हो गया या फिर हम किसी नॉन स्टिक पैन के लिए हैंडल का निर्माण करते हैं, तो वो सारा चीज़ जो उष्मा का कुचालक के लिए अच्छे तरीके से काम करे वो बैकेलाइट का ही यूज़ किया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बहु उपयोग प्रयोग प्लास्टिक की पानी की बोतल किसकी बनी होती है आपको ये बताना है। बैकेलाइट की बनी होती है, पॉलीस्ट्रीन की बनी होती है, पॉलीथीन की बनी होती है या फिर सिलिकॉन की बनी होती है। जल्दी बताइए, जो पानी की बोतल है जिससे हम पानी पीते हैं वो किस चीज़ का बना होता है, आपसे ये पूछा जा रहा है। सही जवाब है पॉलीएथिलीन की। इसे पीईटी भी बोलते हैं। ठीक है, पीईटी बॉटल होता है ना जो पानी पीते हैं उसे पीईटी बॉटल बोलते हैं। पॉलीएथिलीन टेट्रा एमीन इसकी बॉटल बनाई जाती है, ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ना चिपकने वाले बर्तन पर किसका लेप लगाया जाता है? आपसे ये पूछा जा रहा है कि ना चिपकने वाले जो बर्तन होते हैं उसमें किसका लेप लगाया जाता है? वेलक्रो, तेल, टेफ्लॉन या फिर पॉलीस्ट्रीन। इसका सही जवाब है टेफ्लॉन। जो टेफ्लॉन होता है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा स्लिप करता है, किसी चीज़ पर चिपकता नहीं है ना, और ना ही किसी चीज़ को अपने ऊपर चिपकने देता है। इसलिए बर्तन में इसके इसके ऊपर टेफ्लॉन लगाया जाता है ताकि जब भी कुछ पकाया जाए तो चिपकने वाला जो खाना है वो उस बर्तन पर ना चिपके। जनरली क्या होता है कि आजकल जो बाइक हो गए हैं उसके ऊपर भी टेफ्लॉन लगाया जाता है ताकि उसके ऊपर जो स्क्रैच ना पड़े, स्लिप कर दे, चिपके ना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, डिटर्जेंट किसे कहा जाता है? साबुन रहित साबुन, कार्बोलिक साबुन, मृदु साबुन या कठोर साबुन? तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो है ए, साबुन रहित साबुन को डिटर्जेंट कहा जाता है। ठीक है, इस डिटर्जेंट का यूज़ हम कपड़े धोने के लिए करते हैं। ठीक है, ये साबुन जो होता है उसको हम कपड़े धोने के लिए करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। गर्म शीशे को धीमे धीमे ठंडा करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इसका ऑप्शन दिया हुआ है, आंसर भी दिया हुआ है, फिर भी आप ट्राई कीजिए जल्दी से कि क्या है सही जवाब।
इसका जो सही जवाब है वो है एलिगेशन। जब बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में कांच को पिघलाकर किसी चादर के रूप में ढाला जाता है तो उसे तुरंत हम ठंडा नहीं कर सकते। जैसे दूसरी धातु को हम तुरंत पानी डाल के ठंडा कर सकते हैं, लेकिन कांच को अगर हम ऐसा करेंगे तो वो टूट जाएगा, तड़क जाएगा, बिखर जाएगा। लेकिन क्या करते हैं फिर कांच को हम धीरे धीरे उसका टेम्परेचर को डाउन करते हैं, एक हज़ार डिग्री से नौ सौ डिग्री, आठ सौ, सात सौ, ऐसे। इसमें पैसा भी खर्च होता है कंपनियों का, लेकिन क्या करें, कांच को अगर हम तुरंत ठंडा करेंगे तो वो टूट जाएगा। इसी प्रक्रिया को ही एलिगेशन करते हैं जीरो डिग्री तक लाने में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक क्या है, आपको ये बताना है। माइका है, क्वार्ट्ज है, सिलिका है या फिर सोडियम बोरेट, जल्दी बताइए। सही जवाब है इसका दोस्तों सिलिका। सिलिका जो होता है दोस्तों वो रेत का ही फॉर्म होता है, रेत ही होता है। रेत को जब हाई टेम्परेचर में जब गर्म करते हैं तब कांच का निर्माण होता है। बहुत पहले मिस्र में जब रेत के ऊपर खाना बनाया जाता था तो गर्मी के कारण मिस्र के नीचे में रेत में वो कांच जैसी चमकने वाली वस्तु का निर्माण हुआ, इसलिए कहा जाता है कांच का जो आविष्कार हुआ वो मिस्र में हुआ। ठीक है, जो सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है वो कांच के थ्रू ही बनता है, और जब सिलिकॉन डाइऑक्साइड से हम ऑक्साइड को हटा देंगे तो सिलिकॉन बनता है। सिलिकॉन एक प्रकार का सेमीकंडक्टर है जो चिप्स और मेमोरी में किया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बारूद में मुख्य रूप से क्या मिला रहता है, आपको ये बताना है कि बारूद में मुख्य घटक क्या है। कैल्शियम सल्फेट होता है, पोटेशियम नाइट्रेट होता है, लेड सल्फाइड होता है या फिर जिंक सल्फाइड होता है, जल्दी बताइए। तो दोस्तों बारूद जो होता है वो पोटेशियम नाइट्रेट से मिलकर बना होता है। जब पोटेशियम नाइट्रेट में थोड़ा सा गंधक और चारकोल पाउडर को मिला के एक विशेष रेशियो में मिला लेते हैं तो फिर बारूद का निर्माण होता है। बारूद का निर्माण चाइना में हुआ था सबसे पहले। ठीक है, पोटेशियम नाइट्रेट है दोस्तों, ये आपको फर्टिलाइजर की दुकान में आसानी से मिल जाएगा। इसका यूज़ हम पेड़ पौधे में उसकी उर्वरकता को बढ़ाने के लिए करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? बहुत आसान क्वेश्चन है, जल्दी बताइए। तो दोस्तों डायनामाइट का जो आविष्कार किया था वो अल्फ्रेड नोबल ने किया था। ठीक, अल्फ्रेड नोबल साहब ने ये डायनामाइट को एक लिक्विड फॉर्म में बनाया था जिसे हम नोबल का तेल भी कहते हैं। और आप इसे किसी भी वस्तु में, किसी भी कंटेनर में, किसी भी शेप में रख सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। थोड़ी सी मात्रा एक खतरनाक विस्फोट करती है। जब नोबल साहब को पता चला कि इससे जनधन की हानि हो रही है, लोग मर रहे हैं, तो उन्हें काफ़ी तकलीफ हुआ कि उसने क्या चीज़ का आविष्कार कर दिया। इसके लिए उन्होंने एक प्राइज़ रखा, नोबल प्राइज़। वो जो भी कोई अच्छे चीज़ का आविष्कार करता है तो नोबल प्राइज़ इनके साइड से दिया जाता है। ठीक है, किनके साइड से? अल्फ्रेड नोबल साहब की तरफ से। अब तो वो रहे नहीं, लेकिन इनकी संस्था दे रही है नोबल प्राइज़। ठीक है, तो डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबल साहब ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मिश्र धातु है क्या है? तत्व है, विषमांगी मिश्रण है, यौगिक है या फिर समांगी मिश्रण है? जल्दी बताइए। तो दोस्तों जो मिश्र धातु होता है वो समांगी मिश्रण होता है। समांगी का मतलब होता है समान मात्रा में दो धातु को मिलाकर एक तीसरी धातु बनाया जाए तो उसे होता है समांगी मिश्रण या फिर मिश्र धातु। विषमांगी मिश्रण क्या होता है? विषमांगी मिश्रण मतलब कि किसी भी रेशियो में दूसरे दूसरे अलग अलग रेशियो में अलग अलग प्रकार की धातु को मिला लिया जाता है तो उसे विषमांगी मिश्रण कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
आयरन का हीटिंग एलिमेंट बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? आयरन मतलब वो आयरन जिससे कपड़ा प्रेस किया जाता है, उसका हीटिंग एलिमेंट बनाने के लिए, मतलब ऐसी कौन सी धातु है उसके अंदर लगा रहता है, जब हम उसको करंट देते हैं तो वो गर्म हो जाता है। बताओ, तांबा लगा रहता है, नाइक्रोम लगा रहता है, एल्युमिनियम लगा रहता है या फिर चांदी लगा रहता है? सही जवाब है दोस्तों नाइक्रोम। नाइक्रोम एक विशेष प्रकार का तार होता है, जब हम इसमें विद्युत धारा को प्रवाहित करते हैं तो ये बहुत ही जल्दी गर्म हो जाता है, हाई टेम्परेचर में गर्म हो जाता है, और तो इसी के कारण हम इसका यूज़ हम आयरन में लगाते हैं या फिर हीटर में लगाते हैं जिससे हम खाना बनाते हैं, ठंडी के टाइम वाले हीटर में लगाते हैं जिससे हमको गर्मी मिलती है, या फिर हम लोग हेयर ड्रायर में लगाते हैं जिससे गर्म हवा निकलता है, हेयर स्ट्रेटर में लगाते हैं जिससे हमारा बाल को वो सीधा वगैरह किया जाता है। ठीक है, तो ये होता है नाइक्रोम का यूज़। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से ऐसी कौन सी धातु है जो परत धातु मिश्रण का गठन करता है? जब इसे किसी धातु के साथ मिश्रित किया जाता है तो आपको बताना है कि ऐसी कौन सी धातु है जो परत धातु का मिश्रण का गठन करता है, और परत धातु का ही मतलब होता है अमलगम। तो कौन सी धातु है जो अमलगम बनाती है, आपसे ये पूछा जा रहा है। एल्युमिनियम है, सोना है, चांदी है या फिर पारा है? तो दोस्तों वो धातु है पारा। पारा दोस्तों एक ऐसी धातु है कि अगर हम इसे किसी भी धातु के संपर्क में लाया जाए तो उसका परत धातु बना देगा, उसका अमलगम बना देगा, उसको बर्बाद कर देगा। कई बार होता है कि हवाई जहाज़ में पारे से पारे वाले चीज़ को ले जाने के लिए मना किया जाता है, क्योंकि हवाई जहाज़ जो होता है वो बना होता है एल्युमिनियम का। अगर दो बूंद भी एल्युमिनियम के बॉडी में अगर हम पारा गिरा देते हैं तो वो परत धातु बनाना शुरू कर देता है, उसका अमलगम बनाना शुरू करता है, उसको गलाना शुरू कर देता है, उसको कमज़ोर करना शुरू कर देता है। तो वो कौन करता है? वो करता है पारा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। टकाई या फिर टाँका या फिर सोल्डरिंग के लिए प्रयोग किए जाने वाले धातु क्या है, मतलब किस धातु से मिलकर बना होता है, आपको ये बताना है। इसका जो सही जवाब है दोस्तों ये है सीसा व टिन का मिश्र धातु होता है। सोल्डरिंग क्या होता है दोस्तों? जब हम किसी चीज़ को जोड़ते हैं, किसी लोहे को जोड़ते हैं या फिर किसी तार को जोड़ते हैं या किसी सर्किट को जोड़ते हैं, तो अलग से एक पतली सी तार को हम गर्म करते हैं। उस पतली सी तार को ही हम टकाई या सोल्डरिंग रॉड या फिर सीसा टिन के मिश्रण धातु कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। साबुन का सामान्य सूत्र क्या होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। आपको यह बताना है कि साबुन का सामान्य सूत्र क्या होता है। इसका सही जवाब है B, R C double O N A, जहां एन ए सोडियम है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा साबुन का एक उत्साह उत्पादक है? बहुत आसान है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है सी, ग्लिसरीन। ग्लिसरीन ग्लिसरॉल जो नहाने वाले साबुन का एक सह उत्पादक है। इसके जरिए ही क्षार की प्रतिक्रिया करके हम साबुन बनाते हैं, नहाने वाले साबुन, ना कि डिटर्जेंट। अगला क्वेश्चन है, कृषि कार्य में प्रयोग किए जाने वाले प्रमुख रासायनिक उर्वरक यूरिया में नाइट्रोजन की कितनी प्रतिशत मात्रा होती है? ये बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, तो जल्दी से बताइए। इसका जो सही जवाब है वो है 46%। 46% यूरिया नाइट्रोजन होता है उर्वरक में। ठीक है, तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। होप करता हूँ कि आपको अच्छे लगे होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं नेक्स्ट ऐसी ही वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा जो प्रयोगशाला परिचालक से रिलेटेड रहेगा। Thank you for watching.